मात श्री नर्मदे हर। संतों की महिमा ही निराली है और उस पर वे संत जो नर्मदा जी की परिक्रमा कर रहे हों तो बात ही क्या। ऐसे ही एक संत हैं जो बाल ब्रह्मचारी हैं, मुरैना के प्रसिद्ध कटिया आश्रम से संबंध रखते हैं और ओंकारेश्वर ज्योतिर्लिंग के दर्शन के बाद अचानक से नर्मदा परिक्रमा का संकल्प उन्होंने ले लिया और फिर जब परिक्रमा पर निकले तो विचार किया कि परिक्रमा मार्ग पर जब नर्मदा भक्त उन्हें भोजन के लिए आमंत्रित करेंगे तो वे क्या कहेंगे, क्योंकि उनके मन में यह भाव था कि वे सनातनी हैं और जो परिवार भोजन के लिए आग्रह कर रहा है वह क्या स्वयं परहेजी है अथवा नहीं। ऐसे में वे किसे हाँ कहेंगे और किसे मना करेंगे, और यदि नर्मदा भक्त को मना करते हैं तो यह नर्मदा मैया का ही अपमान होगा। लिहाजा उन्होंने यह संकल्प ले लिया कि वे नर्मदा परिक्रमा के दौरान भोजन ही नहीं ग्रहण करेंगे। हमने कहा ना कि संतों की हर बात निराली होती है। अब भोजन न करना, वह भी एक दो दिन नहीं, एक दो माह नहीं, पूरी नर्मदा परिक्रमा के दौरान। और नर्मदा परिक्रमा भी कैसी, 12 वर्ष की, अर्थात पूरे 12 वर्ष वे नर्मदा जी की परिक्रमा करते रहेंगे और भोजन भी नहीं लेंगे, मात्र दूध, चाय एवं अन्य पेय पदार्थ, वो भी काफ़ी सीमित मात्रा में। 12 वर्षों के इस संकल्प के साथ वे पांचवी नर्मदा परिक्रमा पर हैं, जहां हमें उनके दर्शन हुए। आइए आप भी जानिए और समझिए माँ की महिमा को और इन संत के संकल्प को। हमारे मुख्यमंत्री वो भी नर्मदा भक्त बताते हैं अपने आप को, हैं भी नर्मदा भक्त, उन्होंने भी परिक्रमा की है। उनके रहते आप जो बता रहे हैं कि इस तरह दोहन हो रहा है नर्मदा तटों का, क्या कहना चाहेंगे इस पर?
महाराज जी इन बोलों में तो आप ना बुलाएं, राजनीति में हमें ना फंसाएं तो बहुत बढ़िया रहेगा।
फिर भी एक संत के नाते क्या उनसे जैसे मामलों आपके सामने मिल जाते हैं वो, तो क्या निवेदन करेंगे आप?
हमने निवेदन नहीं, हम तो डायरेक्ट बोल भी चुका हूँ रेव गाँव में, और कुछ नहीं किया उन्होंने, सिर्फ रेत घाट खुलवाए बस, इससे अलग है और नहीं बुलवाऊंगा।
माँ श्री नर्मदे हर। हम आज अमनाला सिद्ध धाम पर हैं और यहाँ परिक्रमावासी संत जी हैं जो लगातार 12 वर्ष का संकल्प लेकर परिक्रमा पर हैं और सिर्फ तरल पदार्थ ही लेते हैं, दूध, चाय, छाछ वगैरह, अन्न नहीं ग्रहण करते। आइए उनके संकल्प को, संकल्प को लेकर उनसे चर्चा करते हैं। महाराज जी नर्मदे हर।
नर्मदे हर।
महाराज जी परिक्रमा पर हैं।
हाँ, परिक्रमा में हूँ महाराज जी, मैया से आवेदन है, संकल्प हम किसी चीज़ का नहीं करता हूँ। हमने तो 4 महीने की पहले चतुर्मासी शक्ति मांगी थी, लालच बढ़ता गया, माई शक्ति देती रही तो माई का परिक्रमा करते रहे हैं। तो अब इच्छा ये है कि हमारा अलग अलग करना पड़ता है, कभी राम रस छोड़ना, कभी कुछ करना, तो 12 वर्ष का एक हफ्ता मैया करा दे तो 18 जनवरी को ये 9 वर्ष पूरे हो जाएंगे।
नौ वर्ष हो गए आपको परिक्रमा करते हुए।
हाँ, तो हमारे तीन साल तीन महीने का किया एक, इसके पहले चार महीने का भ्रमण किया था परिक्रमा में, लेकिन हम उसको भ्रमण कहेंगे।
जी।
और उसके बाद सतत कभी आठ महीने में हो जाता है, कभी छः महीने में हो जाता है। तो ये पांचवा परिक्रमा है।
तो जो अन्न आपने छोड़ा है ये पहली बार से छोड़ दिया था कि उसके
हाँ, पहली बार के आठ दिन बाद से।
अच्छा, कैसे मन हुआ कि अन्न नहीं करना है?
एक महात्मा थे नई उम्र के, रायसेन जिले में, उनको मैया के तट पर सात दिन से जल में देखा। तो हमने कहा मैया डिंडोरी मंडला में हमको चतुर्मासा करना है और सुना है गरीबी क्षेत्र है, ये है वो, और हमारा कुछ महाराज कुछ कहें, हम राजनीतिक में नहीं बढ़ता, लेकिन हम वैष्णव साधु हूँ, हम कुछ मर्यादा मानता हूँ, हर किसी का खाना पीना भी नहीं होता, तो माई के भक्तों का इनकार करें अपन, ऐसा मन में विचार आया कि किसी का पाएंगे किसी का नहीं पाएंगे, तो इन चक्करों से बचा माई। तो माई ने ऐसी शक्ति दी कि पहला चतुर्मासा जल पे किया, तो कुछ हमारे भाइयों ने विरोध भी किया, कुछ आग्रह भी किया कि नहीं साधु अट्ठाईस दिन से ज़्यादा जल पे नहीं रहना चाहिए, नहीं रहते। तो ऐसा करके फिर चालीस दिन में हमारा एक गिलास दूध का हमारा रहा। तो सात महीने का चतुर्मासा सर्रगु घाट पर रहा। फिर इसके बाद सारे चतुर्मासे एकांत में किए।
अन्न नहीं ग्रहण करते शक्ति कैसे मिलती है?
सब माई की कृपा है। थोड़ा बहुत बीच देखो महाराज, शरीर की क्रिया रोज जाओगे तो थोड़ा बहुत तो भुगतना पड़ता है, लेकिन ये भेस लिया है शरीर, तो इसके लिए कुछ त्याग भी करना पड़ता है। आई शक्ति देता है परमात्मा, मैया शक्ति देती है। कुछ शारीरिक गतिविधियां हैं वो तो होती हैं, सहन होता है।
आ, जैसा कि आप संत हैं तो ये क्या बचपन से संन्यास लिया कि पहले गृहस्थ में थे?
नहीं, हम बाल ब्रह्मचारी हूँ, वहाँ की ये भेष लेट लिया है, ये भेष हमने बाईस साल की उम्र में लिया है।
बाल ब्रह्मचारी तो किसी आश्रम से होंगे।
आश्रम हमारा कराए धाम मुरैना patiya wale baba के नाम से, बहुत सिद्ध पुरुष रहे महाराज जी, दादा गुरु रहे। मुरैना से चौदह किलोमीटर आगरा हाईवे पर पड़ता है।
आ, ये बहुत प्रसिद्ध स्थान है, बम्बई और दिल्ली राजमार्ग पे है शायद।
हाँ
एक संत से भी कुछ दिन पहले मुलाकात हुई थी हमारी, वहीं के थे वो।
जी हाँ, वो patiya wale baba के नाम से आप कहीं भी यूपी में, एमपी में कहीं भी झांसी से चले जाएं, आगरा से चले जाएं, ग्वालियर से पैंतालीस किलोमीटर पड़ता है, आगरा से अस्सी के करीब पड़ता है, झांसी से सौ के।
बहुत बड़े बड़े कार्यक्रम होते हैं वहाँ पर।
हाँ, बहुत गुजर समाज के बहुत बड़े बड़े अधिवेशन होते हैं, क्योंकि महाराज जी गुजर शरीर से रहे, मैं संत का कोई शरीर नहीं होता, तो वहाँ और वही समाज ज़्यादा। महाराज जी ने करीबन एक सौ बारह डाकों को हथियार फेंकवाए थे जब वेंकट रमन राष्ट्रपति थे, उनके आग्रह पे महाराज जी ने, तो तब से कुछ लोगों ने उनका विरोध किया था, तो भजन की समय उन पे हमला हुआ तो वो पटिया ओढ़ा था, जिस पटिए पे, पत्थर के पटिए पे जो तप करते थे वो, तो तब से उनका नाम patiya wale baba के नाम से। और सरजू माई प्रकट हुई हैं वहाँ, सरजू माई के तट पे तपस्या की थी उन्होंने। और दुनिया के बिरले संतों में से हैं जिनको पहले भगवत दर्शन हुए हैं, गुरु बाद में मिली हैं। बाकी गुरु के बगैर कोई प्राप्ति नहीं होती। तो बिरले संत कुछ हैं, तो उन्होंने पहले भगवान ने उनको गुरु के पास पहुंचाया। सरजू माई के तट पे तपस्या की तो भगवान ने दर्श, पहले हनुमान जी के दर्शन हुए, फिर ठाकुर जी के दर्शन हुए। फिर ठाकुर जी से भी उनने मना कर दिया, मैं अब सरजू नहीं छूटती। तो सरजू ने कहा कि मैं स्वयं वहाँ पहुँचती हूँ। तो कुआँ है महाराज, आज पहले कुंड था, अब कुआँ बन गया है। तो कुएँ में एक बाल्टी जल डूबती है और महाराज जी के पटिया को जल से, उस जल से धो के कोई भी कीड़ा काटा हो वो आपका, आज भी आपके जबलपुर डिंडोरी से बहुत लोग जाते हैं।
आप जैसा कि बाल ब्रह्मचारी हैं, उस आश्रम से आपका लगाव कैसे हुआ?
हमारे प्रथम गुरु महाराज कसरावद, बड़ी कसरावद में कथावाचक हैं, गृहस्थ हैं, तो उन्हीं के संपर्क से हमको, हम खाटू श्याम जाते थे महाराज। और हमारा एक बार हम 11 साल की उम्र में निकल गए थे, लेकिन हमारे घर वाले एक साल बाद हमको अयोध्या से लौटा लाए थे ढूंढ के। फिर महाराज जी से, महाराज जी कहने लगे हम आपको वो विरक्ति नहीं दे सकते, तो हमारे बड़े भाई से हम आपको विरक्ति दिला देते हैं। तो ऐसे महाराज जी का हुआ। कसरावद फिर आए महाराज जी, पंचमुखी की स्थापना कराई, तो वहाँ हमारा कुछ मन नहीं लगा। तो ओमकारेश्वर पास में था, यही विचार बनाया। सबसे पहला विचार तो हमारा, हम नर्मदा परिक्रमा के विषय में कुछ ज़्यादा जानते नहीं थे महाराज। हमारा तो ये था कि आप क्या करें, तो महाराज जी से बगैर कहे हम, महाराज जी का विरोध होगा, महाराज जी जाने नहीं देंगे, और यहाँ गृहस्थ माहौल ज़्यादा है और अब उनको जम नहीं रहा है, यहाँ शहर का आश्रम है वो। तो बगैर कहे हम इस विचार से निकले कि बारह जित, अब डांट तो पड़ना ही है महाराज जी से, तो इकट्ठा या कुछ करें तो बारह ज्योतिर्लिंग की यात्रा पैदल कर ली जाए। तो ओमकारेश्वर पास में प्रथम यात्रा यहाँ से शुरुआत की जाए। तो ओमकारेश्वर जा रहे थे, तो दो दिन में ओमकारेश्वर पहुँचे, तो उसके पहले स्थापना स्थान पड़ता है सात किलोमीटर, वैष्णव स्थान ही है। तो उन महात्मा ने हमको आवाज़ लगाई सीताराम, उन्होंने बुलाया, उन्होंने कुछ महीनों के लिए हमें रोका कि महाराज जी ये स्थान साधु का है, अपन कुछ कर दें, आप थोड़े पढ़े लिखे दिख रहे हो तो थोड़ा सहयोग मिल जाएगा, तो आश्रम का निर्माण हो जाएगा, कि साधु काम में आए। तो नहीं हुई और पचास पचास परिक्रमा वासी हुए और माई ने सारी व्यवस्थाएं मिलाई, तो हमारा परिक्रमा में मन हो गया। तो फिर वो बारह ज्योतिर्लिंग का कैंसिल होके बारह मैया ने ऐसा विचार बना दिया कि बारह साल तेरी ज्योतिर्लिंग का एक ही ज्योतिर्लिंग के बारह बार हो जाएंगे तो बारह ज्योतिर्लिंग हो गए।
हाँ, मैया के किनारे वैसे भी भगवान शंकर का साक्षात वास होता है, तो उनकी परिक्रमा हो रही है।
पर के नहीं, ज्योतिर्लिंग भी है ना, ओमकारेश्वर ज्योतिर्लिंग है भाई, बाहर से दर्शन कर लेते हैं हम। जल एक बार चढ़ाए महाराज जी, जल नहीं चढ़ाते हम, क्योंकि उल्लंघन हो जाता है। हमको अब सतत का विचार है। तो तीन साल तीन महीने का जो जल चढ़ाया ओमकारेश्वर में, उसके बाद अब वो जो जल है अभी हमारे पास है, वो हमारा एक साथ माइक का दुग्ध अभिषेक करने के बाद का विचार है, जो माइक करा दे।
अभी लगातार जैसे 12 वर्ष का संकल्प है, आप तो परिक्रमा करते हैं, कितनी परिक्रमा हो गई मैया जी की?
ये पांचवा परिक्रमा है महाराज जी, चार हो गई हैं पूरी, ये पांचवा है।
चतुर्मास करते हैं, कहाँ कहाँ ऐसा सानिध्य हुआ?
चतुर्मासा सर्रा हुआ घाट रहा है एक, फिर आपका सिवनी संगम बोलते हैं, अनूपपुर जिला सिवनी संगम में रहा, एक गणेश घाट नरसिंहपुर जिले में रहा, एक बिछुआ नरसिंहपुर जिले में बिछुआ घाट पे रहा, और छोटी वर्धा बड़वानी जिले में दो रहे।
आपका संकल्प है एक तो अन्न नहीं लेना, नंगे पैर चलना, तो ऊंचे खूब ऊबड़ खाबड़ रास्ते में कहीं दिक्कत नहीं होती गर्मी सर्दी में?
सब दिक्कत होती है, लेकिन माँ, माँ अंधा विश्वास मांगती है। माँ पे विश्वास है तो रेवा खंड में आज तक हमारे जानकारी के अनुसार ऐसे कोई सिद्ध पुरुष नहीं हुआ या संत, हमको सिद्ध पुरुष तो नहीं है ऐसा कुछ, लेकिन कोई संत या सफल जब तक नहीं हुआ जब तक रेवा खंड में ना आना पड़े। क्यों कि जो तप शक्ति माँ नर्मदा दे सकती है वो कोई नहीं दे। हम तो बालक हूँ, कुछ नहीं जानता हूँ, ना तो संत हूँ, सिर्फ एक नाम मिल गया है गुरु का, ये हमारा कोई सौभाग्य है महाराज। और कोई त्रुटि हो रही हो तो संत सुन रहे हो तो हमको क्षमा करें, लेकिन हमारा तो यही आग्रह था, यही संतों से हमने सीखा था और वो बराबर हमको देखने मिल रहा है। हम तो कुछ नहीं जानता हूँ कैसे करा रही है, क्या कष्ट हो रहा है, क्या हो रहा है, वो ही सब कुछ कर रही है।
आपको जो सुन पा रहे हैं उनमें से यदि कोई भक्त चाहते हो कि हम भी परिक्रमा करें, बिना किसी संसाधन के निकल जाएं, तो उनके लिए क्या कहना चाहेंगे आप?
सिर्फ जे जो कराएगी माँ नर्मदा कराएगी, मैं का शब्द कभी ना आए मन में। और अगर आप नंगे पैर कर रहे हैं और किसी को चप्पल जूते पहनते देख रहे हैं या किसी को वाहन में सवारी, तो उसके मन प्रति मन में बिल्कुल ना लाएं। वो तो नर्मदा करा रही है, उससे जैसा करा रही है और हमसे जैसा करा रही है। अपन को श्रेष्ठ जिस दिन माना कि मैं ऐसा कर लूँगा, उसी दिन माँ नर्मदा हाथ खींच लेती है। माँ पे विश्वास करके जैसा आपको अगर मन में विश्वास है तो बस माई से यही उसी दिन माई में एक नारियल छोड़कर विनती की जाए कि माई मैं ऐसा चाहता हूँ, तू कराएगी।
और किन चीज़ों का परहेज करना चाहिए परिक्रमा के दौरान?
अब परिक्रमा का तो महाराज हम कुछ नहीं कह सकता हूँ, क्योंकि सभी अपना अपना हिसाब, परिक्रमा हमारी सोच के अनुसार तो जो है कि परिक्रमा का मतलब ना तो कोई महीना है ना कोई दिन है। परिक्रमा का मतलब यही है कि जो तप शक्ति कोई नहीं दे सकता, जैसे आपको भजन करना है, चाहे वो गृहस्थ हो चाहे विरक्त हो, जब दुनिया से मन ऊब गया है तो कोई नया कर्म करने, सात्विक कर्म, कोई शक्ति चाहिए तो वो मैया के तट पे आप निकल जाओ, वो मैया पूरा कराएगी। कोई व्रत लेना है आपको, कोई भी भजन करना है, वो शक्ति मैया जितनी जल्दी दे सकती है वो कोई भी तीर्थ नहीं दे सकता।
आप लगातार आपकी ५वी परिक्रमा है। मैया जी का तट वैसे तो हर तट बहुत अनुपम है, फिर भी ऐसा कोई स्थान जो आपको अलौकिक लगा हो?
अब ये तो नहीं बता सकता महाराज जी, लेकिन अब सभी जगह के बीच लिए अपन ने जो जगह जगह रेत खदानें, जरा जरा डैम पुल, तो इनसे जो मैया के सिद्ध स्थान थे, जो बहुत कुछ वो अनुभूति धीरे धीरे कम होती जा रही है, बहुत कम होती जा रही है महाराज।
विकास कार्यों के चलते ये सब तट जो है
और वो अपने फ़ायदे के लिए अपन माई का स्वरूप भी बिगाड़ रहे हैं और अपना फ़ायदा ही है होने को, लेकिन उसमें कुछ जो अनुभव पहले मिलते थे, अभी दो पाँच साल में हमको करते ही करते इन्हीं सालों में ही बहुत परिवर्तन मिल रहा है। और सबसे ज़्यादा है रेत खदान। अब माई का कोई तट बचने ही नहीं दिया। माई के तट पे निकलो तो रास्ता नहीं है, रोड पे निकलो तो रोड वाले कहते हैं कि माई का तट छोड़ रहे हो आप। माई के तट पे कहीं एक चार किसान रास्ता बनाते हैं, एक किसान रास्ता बंद कर देता है तो आठ किलोमीटर रोड लौटना पड़ता है। तो अब जो अनुभूतियाँ आप कह रहे हो वो अब किसी घाट का बताना मुश्किल है,
बहुत अंतर आ गया।
बहुत अंतर आ गया महाराज। इन्हीं मतलब हम कर रहे हैं हम ही, और वो जो गुरु लोग कहते हैं वो तो बात ही बिल्ला है, लेकिन हमारे ही देखते देखते बहुत अंतर आ गया महाराज।
हम नर्मदा जी के प्रति श्रद्धा तो बढ़ी है, लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जो स्वार्थी तत्व हैं, वो तटों की जो सुंदरता है उसको नाश कर रहे हैं।
तटों का और अवैध कब्जा कर करके, मतलब ऐसा नहीं है कि कोई उनका वो है कि, लेकिन ऐसा रास्ता बंद करके देते हैं कि वो जो विशेष जगह है माई का अनुभव माई के जल के किनारे जो तट पर मिलता है। बाकी अभी तब भी आपका सबसे अगर माना जाए तो अनूपपुर और मंडला ज़िला, मंडला ज़िला तो परिक्रमावासी आप निकलते भी नहीं हैं, ऊपर से निकल जाते हैं। मंडला ज़िले में जो मैया के संगम है, पास पास में संगम है, और हर संगम में बहुत एक अनुभूति पाई है हमने महाराज। जैसे कराड़ संगम हुआ, मालपुर सिंगापुर के बीच के हुए ये स्थान, यहाँ माई का स्वरूप, माई की कलकल, ऐसा लगता है स्वयं माई रात में चर्चा कर रही है आपकी, और हर समस्या का हल। और जल भी ऐसा हमारा, उसी जल से हमारे महाराज शरीर चला है अगर माना जाए तो, क्योंकि कोई डैम नहीं है, कोई फैक्ट्रियाँ नहीं है, माई का बिल्कुल शुद्ध निर्मल जल, माँ की माई का तो जल हर जगह निर्मल है, लेकिन अपने कारण, अपनी ज़रूरत के कारण अपन माई को जल दूषित कर रहे हैं।
बहुत जी मतलब अमरकंटक से मंडला तक का उत्तर दक्षिण दोनों तट अनुपम है।
मंडला तक का दोनों अनुपम है और माई का जल ना माई का स्वरूप बहुत निर्मल। सब माई कराती है महाराज, और हम कभी कोई बड़ा भंडारा तो करता नहीं हूँ ना कर सकता हूँ। हम तो हमेशा ये सोचता हूँ 5 कन्या 7 कन्या का हो तो मैया ज़्यादा करा देती है और मैया के भक्त करा देती हैं। हमारा तो कुछ नहीं, हम तो जी आपको दिख रहा हूँ ऐसे ही रहता हूँ।
पाँच सात कन्या के संकल्प लेते हैं कि मैया पाँच सौ सात सौ
सब खूब आराम से कराती है, 100 200 जो जो माई जैसी। और कुछ जगह तो ऐसा हुआ है कि जहाँ बस्ती ही नहीं है, कन्या ही नहीं है, और फिर पहले मन में आया कि आज प्रसादी किया जाए। आपके यहीं नीलकंठ की बात है, अमरकंठ से 40 किलोमीटर 20 किलोमीटर नीचे, वहाँ महात्मा ओमकारेश्वर की परिक्रमा में गए हुए थे, तो गांव के भगत थे कि हमने कहा यार मन हो रहा है कल थोड़ा सा प्रसादी का भोग लगाया जाए। महाराज यहाँ दूध तो होता ही नहीं है, क्या होगा क्या नहीं होगा। तो फिर कर भी लोगे तो कन्या कहाँ से 7 किलोमीटर दूर गांव है, और narmada कराएगी जो कुछ कराएगा। तो इतने में माई ने कहाँ से एक गाड़ी आई, वो भगत आए, कहना महाराज जी आप परिक्रमा में हैं, स्थान मैंने स्थान पे कोई नहीं है, स्थान पे महाराज जी परिक्रमा में गए हुए। तो कहने लगे ऐसा कर रहे हैं महाराज जी कि हमारे लड़के का जन्मदिन है कल, और हमें दूसरा काम आ गया जी, भंडारा करना था, भंडारे का पूरा सामान है, तो वो भंडारे का सामान दे गया। हमने प्रसादी लगा के माई में भोग लगा रहे थे, इतने में जंगल में से माई आ गई हमारी। तो ऐसे कई चमत्कार छोटे मोटे माई बताती रहती है। लेकिन हमसे बार बार पूछते हैं व्यक्ति कि माई के दर्शन कितने बार हुए, तो हम तो ये कहता हूँ महाराज हम तो इतना दुष्ट आत्मा हूँ, हमको अभी तक 9 साल में एक भी बार माई का दर्शन नहीं हुआ। जो पल पल कहते हैं तो उसको हम दर्शन नहीं मानता हूँ महाराज।
माई ने दी होगी किस स्वरूप में?
ऐसे ये चमत्कार को नमस्कार कलयुग में करते हैं, उस चमत्कार को नमस्कार ऐसा तो, और इसीलिए परिक्रमा हो रहा है। मात्र चमत्कार के चक्कर में जो अटूट विश्वास या जो सही पहचान है। हम लोग क्या कर रहे हैं महाराज जी के रत्नों की खदान में से मात्र सोना पीतल में से खुश हो रहे हैं। वो कौन सा रत्न दे सकती है, और वो खुद ही जैसे अपन परमात्मा रूप में ठाकुर जी को, कन्हैया जी को छलिया कहते हैं, लेकिन हम माँ narmada को छलिया कहते हैं। तो कुछ हमारे महात्मा नाराज हो जाते हैं कि वैष्णव हो के आप कैसे शब्द बोलते हो। वो स्वयं रास्ता भटका देती है कि आप किस उद्देश्य से परिक्रमा निकले थे, सुख सुविधाओं में लीन करके जो भजन के लिए निकले वो रास्ता वो तो हमारा तो पल पल निवेदन यही है कि इस भेष की लाज रह जाए और हम तो कोई संत नहीं और कुछ नहीं, तेरा बालक हूँ, कभी ये ना भूल पाऊँ कि हम तेरा बालक हूँ।
माँ के सानिध्य में पुत्र बन के चलो, बस माँ सब करेगी।
और अब माई छूटे ना, बस वो जहाँ कहेगी वहीं। 12 साल का तो अब कहने का रह गया महाराज। अब तो इच्छा ये है कि जिस माँ नर्मदा स्वयं आप जैसे माँ जननी ने बात करके भोजन बना के पवाया, जिस दिन वो बात करके सामने भोजन बना के पवाए तो भोजन पाना पड़े, नहीं तो पाना ही ना पड़े। और उसी दिन रुकना पड़े जिस दिन वो कह दे कि यहाँ रुकना है।
क्या बात है।
बस ये मन की इच्छा आज आपके सामने किया, क्योंकि आपने वो भी नर्मदा भक्तों का उत्साह बढ़ाने के लिए कहा ना ही तो ना हम ये दिखावा पसंद करता हूँ महाराज। आप पहली बार हैं कि जो आज का अभी तक किसी से कैमरा फोटो सबसे इसी बात से चिढ़ रहता है, आश्रमों की सेवा से इसलिए बचता हूँ। लेकिन आपने माँ नर्मदा के भक्तों का नाम लिया कि उनका उत्साह बढ़े, तो इसलिए
जी महाराज जी, हम उम्मीद करेंगे आपकी पांचवी परिक्रमा, अभी तीन साल का समय और है, इस दौरान एक बार और आपसे भेंट हो, बढ़िया। इसके लिए
वो माँ की इच्छा है, माँ इच्छा आएगी तो एक बार करा दे और तीन बार करा दे, माँ की तो दो चतुर्मास से उत्तर का ही होने चाहिए, लेकिन अब वो उसकी इच्छा है। पिछली बार ही होना था लेकिन वो दोबारा छः महीने में यहीं लिया आई, आठ महीने में, तो वो उसकी इच्छा है।
आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नर्मदे।
नर्मदे हर मात नर्मदे।